Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके जो वीडियो लेकर आ रहा हूं, देखिए बात करेंगे the big cycle in stocks की। बड़ी साइकिल्स यानी कि वीकली की साइकिल्स, डेली की साइकिल्स, इनको क्या कहते हैं? बड़ी साइकिल्स। और अगर आप मंथली की साइकिल कहते हो तो वो बड़ी साइकिल नहीं, वो बहुत बड़ी साइकिल हो जाती है। Long Term Investment की जब भी बात करते हैं तो आप सोचोगे कुछ महीने, कुछ साल, इस तरीके से आपकी इन्वेस्टमेंट रहे। और ये नहीं कि कुछ दिन वाली, कुछ दिन वाली को आप कहोगे या कुछ हफ्तों वाली को कहोगे तो उसको तो बहुत शॉर्ट, और इंट्राडे में तो फिर तो, तो शॉर्टेस्ट ही हो गया। तो हमेशा टाइम फ्रेम को ध्यान में रख के आप अपनी अपॉर्चुनिटी देखते हो, आप उसी हिसाब से आपका रिस्क असेसमेंट होता है। तो चलिए डिटेल में समझते हैं the Big Cycle को। तीन स्टॉक्स का एग्जांपल लेंगे जहां पे क्या बड़ी साइकिल स्टार्ट हो रही है। कमेंट के थ्रू आपने बताया है तभी ये स्टॉक सामने आया है। तो चलिए डिटेल में समझते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी और प्राइस एक्शन के लिए सीरीज आपके लिए तैयार है। लेकिन इस सीरीज को देखने के साथ साथ 5000 चार्ट्स की प्रैक्टिस, हर दिन 50 स्टॉक्स के 4 टाइम फ्रेम, 200 चार्ट। वीकेंड पे आपके पास यहाँ पे एक वीक के एंड वाला भी हो गया, हर वीक के 50 स्टॉक, तो डेली के 50 स्टॉक, फिर वीकेंड के एडिशनल 50, और इसी तरीके से मंथ एंड के भी एडिशनल 50। जैसे अभी अप्रैल एंड चल रहा है तो फिर मैं कहूंगा आपको कि अभी आपके पास क्या है, 150 स्टॉक्स, तो चार्ट कितने हो गए, कर दीजिए 4 से गुणा 600 चार्ट्स आप इस इन 3 दिनों के अंदर देख के एनालाइज करोगे कि क्या हो रहा है। तो चलिए डिटेल में समझते हैं और आज का जो इंपॉर्टेंट लर्निंग है जरा उसको देखना। सबसे पहले हम बात करेंगे इस स्टॉक की। देखिए साइकिल्स की हम अक्सर बात करते हैं, लेकिन ये साइकिल को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। जरा देखिए ये 200 SMA डेली की साइकिल अगर आप वीकली पे देखोगे और बड़े टाइम फ्रेम पे देखोगे, ये स्टॉक का नाम है सिग्निटी। और उसके बाद स्टॉक की अगर रैली देखते हो तो 600 से आज की डेट में अगर परसेंटेज देखा जाए तो सीधे क-, कितने परसेंट पे चला गया इस कंसोलिडेशन के बेसिस के अगर देखा जाए तो 40%। और अगर आप ओवरऑल देखो, समझो स्टॉप लॉस आपका 200 SMA के अराउंड देख लीजिए और आपको यार ये तो बहुत ही बढ़िया रैली, क्योंकि बड़े टाइम फ्रेम की साइकिल है, डेली की साइकिल है। अगर आप इसी स्टॉक को बड़े टाइम फ्रेम वाइज देखोगे, वीकली पे इस टाइम इस स्टॉक को देखोगे, समझने की कोशिश करोगे तो क्या चल रहा है। देखिए तो ये है बड़े टाइम फ्रेम को पिक्चर में लेके भी कहानी चल क्या रही है। देखिए ये वीकली टाइम फ्रेम पे फॉल था, रैली आई, ये कंसोलिडेशन, यही तो वो डेली टाइम फ्रेम की साइकिल थी रैली। लेकिन अगर आप देखो, जैसे मैंने आपको कहा कि आपके कमेंट्स ही हैं, जरा देखिए यहाँ पे आपके कमेंट्स सिग्निटी को जरा देखिए, प्लीज चेक। ये 2 महीने पहले ही सचिन प्रजापति जी स्टॉक को समझ गए थे और ये स्टॉक की इस साइकिल को समझ गए थे 600 के लेवल से। आज ही कहाँ गया, जब सारे स्टॉक्स नीचे बीरिश साइकिल में थे, ये बुलिश साइकिल में था डेली के, that is a big positive thing to understand. इसलिए मैं आपको कहता हूं कि भाई साइकिल को समझना इंपॉर्टेंट है। साइकिल के बेसिस पर आपको मिलती है लो रिस्क हाई प्रोबेबिलिटी की अपॉर्चुनिटी। लेकिन ये जस्ट एग्जांपल है, ये एक बेस तैयार करने के लिए है आपको साइकिल के लिए। अब बात करेंगे तीन स्टॉक्स की। वो तीन स्टॉक्स कौन से हैं, वो भी आपके कमेंट वाले हैं। L and T finance holding, चलिए L and T finance holding का भी रिसेंटली कमेंट आया था, बहुत सारे कमेंट आए। देखिए L and T finance holding ready for weekly chart, ready on weekly chart, ready on weekly chart. आप देखिए M and M finance, L and T finance, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट। अब, अब, अब देखिए जरा, देखिए आपको गया वाह, जैसा मैंने आपको कहा जैसा जैसा टाइम फ्रेम बढ़ता जाता है पेशेंस और बढ़ता जाता है। वो पेशेंस आपको, क्योंकि एक हफ्ते में पांच दिन होते हैं, तो आप देखिए फाइव इंटू भी पेशेंस चला जाएगा डेली से ऊपर, तो पेशेंस बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। लेकिन L and T finance under valued है। इसके साथ के स्टॉक्स जो हमारे फाइनेंस वाले थे, चाहे वो एपी कैपिटल हो चाहे वो एम एंड एम फाइनेंस हो, उन्होंने बेहतरीन रैली दी है और वो अपने इन लेवल्स पे पहुंच चुके हैं एक सौ अस्सी से एक सौ नब्बे के लेवल पे, अगर इसके हिसाब से देखा जाए तो। यहां जो पोटेंशियल है वो पोटेंशियल हंड्रेड परसेंट का पोटेंशियल। स्टॉप लॉस, अब आपको कह रहे हो वाह, तो आपने जो कमेंट किया है, मैं आपको कहूंगा आपने जो कमेंट किया है अपने आप को अंडर एस्टिमेट मत कीजिए। आपकी एनालिसिस कितनी सटीक है जरा देखिए। ये साइकिल पिछली बार स्टार्ट हुई थी तो सत्तर, साठ सत्तर के लेवल से स्टॉक को एक सौ अस्सी नब्बे तीन गुना लेके गई थी। ये अभी तो हमको डबल ही ले जाना है, अभी तो हमको डबल ही ले जाना है, लेकिन रिस्क मैनेजमेंट तो देखिए अस्सी का स्टॉप लॉस है, नब्बे की एंट्री है, दस पॉइंट का अगर रिस्क मैनेजमेंट राउंड ऑफ करके फिगर ग्यारह बारह पॉइंट भी हो सकता है, कैलकुलेशन के लिए राउंड ऑफ कर रहे हैं। तो आप कहोगे यार ये दस पॉइंट का स्टॉप लॉस अगर नब्बे से इसको एक सौ अस्सी लेके जाता है तो आपके पास सौ पॉइंट का टारगेट, दस पॉइंट का रिस्क, वन is to ten का रिस्क रिवॉर्ड, जरा सोचिए। लेकिन इस, इस कहानी तक यहां तक जाते हुए जो बीच के पड़ाव हैं वो देखिए, क्योंकि फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट है तो बीच के पड़ाव आपको देखने को मिलेंगे। इसके बारे में हम काफी चर्चा पहले भी कर चुके हैं। देखिए वो बीच के पड़ाव हैं, impulse correction, impulse correction, impulse. अब ये करेक्शन ऐसे नहीं कि बिल्कुल एकदम एग्जैक्टली, आप आपको इसको अलग तरीके से देख सकते हो, इस तरीके से, तो अलग-अलग फॉर्मेशन यहाँ पे खुद का इसका फ्रैक्टल होगा, इसका खुद का फ्रैक्टल होगा, लेकिन कहानी ओवरऑल स्ट्रेट। अब ये देखिए ये L&T Finance का होल्डिंग तो नब्बे से एक सौ अस्सी तक के सफर में पहली अपॉर्चुनिटी, दूसरी अपॉर्चुनिटी, तीसरी अपॉर्चुनिटी, और कई बार तो ऐसी अपॉर्चुनिटी होती है कि वो एक, एक झटके में पूरा पार कर लेता है। ऐसी भी सिचुएशन आपने देखी होंगी, लेकिन हमारे लिए ये जोन इंपॉर्टेंट है।
हमारे लिए जोन लिक्विडिटी जोन है, क्योंकि गिरते टाइम भी ये कुछ इसी तरीके से आया था। और जैसा मैंने आपको कहा कि ये जो इसके खुद के फ्रैक्टल हैं इनके, आप इन, इन, इन फ्रैक्टल्स को देख सकते हो, देखिए इन फ्रैक्टल्स को देख सकते हो किस तरीके से बने हैं, और उसी तरीके से ये फ्रैक्टल अभी देखिए। तो L&T Finance तो आपका कवर हो गया, और उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया कि हाँ साइकिल वीकली की है तो the Big Cycle है ये। क्या साइकिल है? The Big Cycle. देखिए आप यहीं तक नहीं रहेंगे और स्टॉक को देखेंगे L&T Finance के अलावा। Muthoot Capital Service, जरा इसके साइकिल को देखते हैं। आपको वाह, इसीलिए मैंने आपको सिग्निटी दिखाया था। सिग्निटी दिखाने का कारण यही था, सिग्निटी दिखाने के कारण यही साइकिल थी। और इस साइकिल को देखिए, ये साइकिल और इस साइकिल का पहला पड़ाव, दूसरा पड़ाव, अब आपको यार 250 से 500 तक का सफर देखिए। जैसे मैंने आपको कहा कि ये सफर है तो फ्रैक्टल्स क्या कहते हैं? Impulse correction, impulse correction, impulse, यही हमें फ्रैक्टल्स कहते हैं। तो इंपॉर्टेंट है कि नहीं है? इवन अगर इस लेवल से यहाँ तक देखोगे, क्योंकि अभी इंटरनल रेंज चल रही है, साइकिल पॉजिटिव चल रही है, स्टॉप लॉस आपके पास अवेलेबल है और उसके बाद आपके पास जर्नी और पाथ अवेलेबल है। Risk management is the key. चलिए अगले स्टॉक के ऊपर आते हैं। जो स्टॉक हमारे पास है VLS Finance Limited 173 मात्र। चलिए देखते हैं VLS Finance को पी रेशियो मात्र 5 के पी पे ट्रेड कर रहा है। आपको यार ये तो अंडर वैल्यूड है, लेकिन जरा देखते हैं डेट उधार कंपनी के ऊपर VLS Finance को देखते हैं, जरा चार्ट को देखते हैं, जरा देखिए डेली चार्ट। पिछली साइकिल इस स्टॉक को 50 से 250 लेके गई थी, क्या इस बार 170 से कहां लेके जाएगी? तो कुछ ना कुछ चल रहा है VLS Finance में, जरा देखिए। और कई बार क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट करेक्शन, देखिए प्राइस राइज हुआ यहां से, एकदम इंबैलेंस आया, प्राइस राइज हुआ। देखिए प्राइस कहां तक आया है, बिल्कुल उसी जगह पे आया जहां से भागा था, और अब देखिए कहां जा चुका है। तो अगली जर्नी, और क्योंकि ये छोटा स्टॉक है तो और इंपॉर्टेंट, तो ये जर्नी को अगर आप देखोगे तो ये ज़्यादा दूर नहीं, सबसे पहले जो लेवल है 170 से वो ये लेवल, वो ये लेवल, फिर आगे की कहानी, पहला लेवल वो आगे की कहानी। तो ये एक नहीं बल्कि हमने तीन स्टॉक के बारे में बात करी, एग्जाम्पल बेस लिया सिग्निटी का, तो चार स्टॉक के बारे में बात होगी। चार स्टॉक के अगर आप चार्ट्स को देखोगे, इन्हीं चार स्टॉक के चार चार्ट्स को अगर आप देखते हो तो चार चक्को सोलह चार्ट तो आपने यहीं देख लिए, तो कितना इंपॉर्टेंट है लर्निंग का। तो ये हमने बात करी L&T Finance, हमने बात करी Muthoot Capital Services और VLS Finance, इनके स्टॉक्स को समझने की कोशिश करी, चार्ट्स को किस तरीके से चीजें चल रही है, किस तरीके से साइकिल के अंडरस्टैंडिंग को समझने की कोशिश करी। अगर मैं आपको कहूं पिछले एक महीने, एक से डेढ़ महीने के एक एक वीडियो जो आपके सामने आए हैं हमारे चैनल पर, जो भी आपके सामने आए हैं, आप उनको ज्यादा नहीं, बस एक डेढ़ महीने के डाटा को देखिए, एनालाइज कीजिए उनको, आपको डिफरेंस समझ में आएगा कि किस तरीके से साइकिल स्टार्ट हो रही है। जैसा अभी रिसेंटली हमने एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो क्रिएट किया था बेस फॉर्मेशन का, स्ट्रक्चर चेंज का, उनको देखिए ऊपर आई बटन पर जाके वो आपको देखने को मिलेंगे। फार्मा प्लेयर्स का कैसे चीजें चल रही है, किस तरीके से चीजें आपके सामने बन रही हैं, फोल्ड होके दिख रही हैं कि कैसे घटनाएं घट रही हैं, कैसे प्राइस जो है वो अलग-अलग time frame wise cycle start कर रहा है। That is important to understand.
तो चलिए फिलहाल वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, कमेंट के थ्रू बताते रहें और इतने सारे कमेंट हमने इंक्लूड करने की कोशिश जरूर करी। यहाँ पे आपको कहाँ पे दिख रहा है, कौन से स्टॉक्स में, कौन से सेक्टर में साइकिल हो रही है, कौन से टाइम फ्रेम की। देखिए कौन सा सेक्टर, कौन सा स्टॉक, कौन सा टाइम फ्रेम, कितने क्वेश्चन आगे, यानी कि कितने क्वेश्चन आगे, यही है आपका फिश बोन डायग्राम। जब आप कहते हो वाई वाई वाई, जब आप कहते हो व्हाट व्हाट व्हाट, ये अपने आप को आंसर करने के लिए क्वेश्चन जरूरी है। व्हाट, क्या टाइम फ्रेम, व्हाट कौन सा स्टॉक, व्हाट कौन सा सेक्टर, तो आपको और यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिलती रहती है। कमेंट के थ्रू बताते रहें अपने ओपिनियन। फिलहाल वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड रिस्क मैनेजमेंट के बारे में अवेयरनेस भी स्प्रेड करनी है। Risk management is the key, तो अवेयरनेस स्प्रेड करते रहे। And thank you, thank you for watching the video.